Hello students, good morning. Class six, Hindi first, fifth chapter, second lecture. बेटा इसमें आपने फ़र्स्ट लेक्चर में पढ़ा शतरंज के खेल के बारे में। चलिए आगे पढ़ते सेकंड चैप्टर में क्या होता है। आनंद सामने रखी मोहरों पर उसकी दृष्टि होती है, तो वो उत्सुकता से ये सोच रहा था कि अगर वो अपने घोड़े को उस खाने में रखेगा तो मुझे उसे मात देने का अवसर मिल जाएगा। उसका दिमाग सामने वाले खिलाड़ी की अगली चाल का हिसाब लगा रहा था, मगर इसके साथ ही उसे ध्यान आया कि नहीं, वो कुछ भी चलने से वैसी बेवकूफ़ी नहीं करेगा, आखिर वो पिछली बार का विजेता है। मगर उसने ठीक वही चाल चली जैसा आनंद ने सोचा था। आनंद को अपनी आँखों पर भरोसा था। आनंद को अपनी आँखों पर भरोसा नहीं हो रहा था। उसने फुर्ती से अपनी रानी को बढ़ाया और मात कह दिया। विरोधी का राजा सचमुच बुरी तरह घिर गया था। विरोधी खिलाड़ी ने बड़े अविश्वास से देखकर अपनी अपना सिर हिलाया। मोहरों को उसने देखा और देखकर अपना सिर हिलाता है और उसने अपने सामने बैठे उस लड़के को देखा जो मुश्किल से उसने कंधे तक था, छोटा था। उसने खड़े होकर आनंद वो विजेता उसने अपने सामने बैठे उस लड़के को देखा जो मुश्किल में उससे कंधे तक था और उसने खड़े होकर आनंद से हाथ मिलाया और कहा, शाबाश, तुम बहुत बढ़िया खेलते हो। आनंद मुस्कुराया। उस उसको अपनी माँ की बात याद आती है कि विजेता भी गलती कर सकता है। उस दिन से उसे अपने पर और अपने खेल पर भरोसा हो गया। उसने पहली जो पिछली बार के विजेता को हरा दिया, वो भी एक रिकॉर्ड समय में। धीरे धीरे उसका खेल बेहतर होता चला गया और उसने थोड़े ही दिनों में स्कूल के और स्थानीय स्तर के सभी मुकाबले जीत लेता है। वो रविवार के मुकाबले में भाग लेने के लिए चेन्नई के ताल क्लब में जाता है और वहाँ जीतने वालों को कोई इनाम नहीं दिया जाता था और सभी मैच नॉकआउट यानी बारी बारी से सभी को हराने के आधार पर खेले जाते थे। आनंद सही मायने में सभी को हराकर बाहर कर देता है। वहाँ से उसका अगला कदम अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में हिस्सेदारी का था। नॉकआउट का मतलब होता है बेटा कि अगर हार गए तो बाहर कर दिए जाओगे। तो वहाँ से उसका अगला कदम अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले में हिस्सेदारी का था, जहाँ उसने नए मापदंड बनाए और शतरंज के इतिहास में अपना नाम सुनहरे अक्षरों में दर्ज कर दिया। अब आपका ये लेक्चर बेटा फिनिश होता है। तो चेन्नई के जगमगाते हुए बालक का आगमन हो जाता है। अब आपका ये लेक्चर फिनिश। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए। होमवर्क में बेटा ये आपको अपनी बुक में ही फिल करना है। आपको ये सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाना है। आनंद की माँ उसके लिए क्या लाई थी? शतरंज। और शतरंज में खाने का आकार कैसा था? चौकोर था। शतरंज में काले सफ़ेद खानों की कुल संख्या कितनी थी? चौंसठ। अब ये आपके मौखिक प्रश्न है, ये वन वर्ड आंसर है। ये बेटा आपको होमवर्क में अपनी बुक में ही फिल करना है और लिखने के साथ साथ आपको लर्न भी करना है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.